नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। देश में आज 7 राज्यों के 59 लोकसभा सीटों पर चुनाव संपन्न हो चुके हैं। चलिए फटाफट बताते हैं आपको इन छठे चरण की 59 सीटों का पूरा लेखा जोखा। छठे चरण के साथ ही देश में चार सौ चौरासी लोकसभा सीटों पर चुनाव संपन्न हो चुके हैं और अब लगभग स्थिति साफ हो गई है कि किसका पलड़ा भारी है। आज के 59 लोकसभा सीटों की बात करें तो दिल्ली की 7 सीटों पर चुनाव संपन्न हो चुके हैं, हरियाणा की 10 सीटों पर, बिहार के 8 सीटों पर, यूपी की 14 पर और एमपी के 8 लोकसभा सीटों पर। इसके अलावा झारखंड, दिल्ली और पश्चिम बंगाल समेत 7 राज्यों में आज 59 लोकसभा सीटों पर चुनाव संपन्न हो चुके हैं। चलिए फटाफट बताते हैं 7 राज्यों के 59 लोकसभा सीटों पर किसका पलड़ा भारी है। सबसे पहले बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश की। 14 लोकसभा सीटों पर मतदान संपन्न हो चुका है। बीजेपी के खाते में 9 सीट जा सकती है और महागठबंधन के खाते में 5 सीट। कांग्रेस की इन 14 सीटों में खाता भी नहीं खुलता हुआ नजर आ रहा है। बिहार लोकसभा सीट की बात करते हैं। बिहार की 8 लोकसभा सीटों में से 5 से 6 सीटें बीजेपी के कब्जे में जा सकती है और 2 सीट कांग्रेस के पक्ष में जाती हुई नजर आ रही है। हरियाणा की बात करें, हरियाणा में 10 लोकसभा सीटों की बात करें तो 10 की 10 लोकसभा सीटों पर चुनाव संपन्न हो चुके हैं। इन 10 लोकसभा सीटों में से 7 से 8 सीटों पर बीजेपी कब्जा कर सकती है। आपको बता दें पिछली बार 2014 में 7 लोकसभा सीट यहां जीती थी बीजेपी ने हरियाणा में। अब बात कर लेते हैं मध्य प्रदेश की। 8 लोकसभा सीटों पर चुनाव संपन्न हो चुका है। दिग्विजय सिंह जैसे दिग्गज नेता की आज साख दांव पर लगी थी। मध्य प्रदेश की इन 8 लोकसभा सीटों की बात करें तो 7 लोकसभा सीटों पर बीजेपी बाजी मार सकती है और मात्र एक सीट कांग्रेस के खाते में जाती हुई नजर आ रही है। पश्चिमी बंगाल की बात करें, पश्चिम बंगाल की 8 लोकसभा सीटों पर आज चुनाव हुए। बीजेपी को यहां 5 सीटें मिलती हुई दिखाई दे रही है। वहीं टीएमसी की बात करें तो मात्र 3 सीटों पर सिमटती हुई टीएमसी दिखाई दे रही है। इन 8 लोकसभा सीटों में से कांग्रेस के खाते में एक भी सीट जाती हुई नहीं दिखाई दे रही है। अब बात कर लेते हैं दिल्ली की। दिल्ली की 7 लोकसभा सीटों पर आज चुनाव है संपन्न हो चुके हैं। विराट कोहली भी आज वोट डाला था, आपने सोशल मीडिया पर उनकी तस्वीरें देखी होगी। गौतम गंभीर भी दिल्ली से बीजेपी के लिए चुनाव लड़ रहे हैं। इस बार एक बार फिर दिल्ली की 7 सीटों पर बीजेपी बाजी मार सकती है। पिछली बार 2014 के चुनाव में यहां पे बीजेपी ने क्लीन स्वीप किया था, सातों की सातों सीट बीजेपी के पास दी और इस बार फिर बीजेपी 7 सीट जीतती हुई यहां से दिखाई दे रही है। झारखंड की बात करें, झारखंड में आज 4 लोकसभा सीटों पर चुनाव संपन्न हुए। इन 4 लोकसभा सीटों में से 3 लोकसभा सीटों पर बीजेपी का पलड़ा भारी नजर आ रहा है और झारखंड से मात्र एक सीट कांग्रेस यहां से निकालने में कामयाब हो सकती है। इन 7 राज्यों के 59 लोकसभा सीटों पर नजर डालें तो 40 से 45 सीटें बीजेपी के खाते में जाती हुई नजर आ रही है और इन 59 लोकसभा सीटों पर कांग्रेस को मात्र 5 से 7 सीटें मिलती हुई दिखाई दे रही है। टीएमसी को 3 व अन्य पार्टियों को 5 सीटें मिल सकती है। आपको बता दें देश में 6 चरणों में चुनाव संपन्न हो चुका है। अब अंतिम चुनाव बचा है 7वां चरण, उसमें 59 लोकसभा सीटों पर चुनाव होने हैं। राजस्थान समेत पूरे देश विदेश की खबरें सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।